छत्तीसगढ़ के द्वितीय चरण के मतदान के लिए आज प्रातः से ही जिले के राजिम एवं बिंद्रा नवागढ़ की पोलिंग पार्टी रवाना की जा रही है। स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव हेतु छब्बीस सौ चालीस अधिकारी कर्मचारी की ड्यूटी लगाई गई है, जिसके अंतर्गत राजिम विधानसभा के दो सौ चौहत्तर एवं बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा के दो सौ निन्यानवे मतदान केंद्रों में कल सत्रह नवंबर को चार लाख चौवन हजार पाँच सौ उनसठ मतदाता अपने मत अधिकार का प्रयोग करेंगे, जिसकी पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था हेतु चालीस अर्ध सैनिक बलों की टुकड़ियों एवं पुलिस बल की भारी व्यवस्था की गई है। विशेषकर नौ नक्सल प्रभावित क्षेत्र जहां प्रातः सात बजे से मतदान किया जाना है, वहां की तैयारी को लेकर सुरक्षा व्यवस्था में व्यापक रणनीति अपनाई गई है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बार आमामोर ओर की पोलिंग पार्टी विभिन्न वाहनों से रवाना सबसे पहले रवाना किया गया, जबकि पूर्व वर्षों में हेलीकॉप्टर के माध्यम से रवाना होती रही है। प्रातः से ही कृषि उपज मंडी में अधिकारी कर्मचारियों को मतदान करने की समस्त सामग्रियां वितरित की जा रही है, जिसमें छब्बीस सौ चालीस अधिकारी कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। उन्हें ई वी एम मशीन प्रदान कर विभिन्न मतदान केंद्रों के लिए रवाना किया जा रहा है। सबसे पहले जिला निर्वाचन अधिकारी आकाश चिकारे एवं अन्य अधिकारियों ने आमामोड़ा और मतदान केंद्र और जाने वाली पार्टी को नौ बजकर चालीस मिनट में रवाना किया। महत्वपूर्ण बात यह है कि अब से पूर्व हुए सभी चुनाव में चुनावी पार्टियों को हेलीकॉप्टर के माध्यम से भेजा जाता रहा है, किंतु इस बार पुलिस की विशेष रणनीति के तहत नक्सलियों पर काफी हद तक दबाव बनाने के चलते पुलिस ने वाहन के माध्यम से आमामोड़ और पार्टी को रवाना किया गया, जिसकी पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था की गई है।
इतना अच्छा से व्यवस्था करे कि हमला कोई असुविधा नहीं होते। और पहली बार मतदान में ड्यूटी लगे है सर, तो उत्साह जो है इतना ज़्यादा है कि हम कब जाबो, कितना बेर मतदान कराना है, ऐसे करके हमारे मन में उत्सुकता भरे हुए है। नक्सल प्रभावित क्षेत्र हम ला तो ऐसे है सर कि हमारे जो gariyaband है वो पूरा हमारे घरे छरे, हमला जहाँ भी ड्यूटी करना है। और ये क्षेत्र में ऐसे सर वहाँ तो व्यवस्था भी अच्छा है सर, ये देखो पूरा व्यवस्था लगे हुए है, तो हमला कोई मतलब आशंका नहीं है सर। पर्याप्त तो सुरक्षा बल है और साथी मन भी आसपास के ही सब सब लगे हैं सर, सहयोगी है, हमला कोई असुविधा नहीं है सर।
काउंटर से सामग्री और हमारा ई वी एम प्राप्त करके सभी दल तैयार हैं निकलने के लिए और जो संबंधित उनका मतदान केंद्र है वो आज दोपहर तक किसी भी हालत में वहां तक पहुंच जाएंगे और कल एक शांतिपूर्ण और शत प्रतिशत मतदान की ओर हम लोग अग्रसर हैं और हमें उम्मीद है कि बहुत ही अच्छे से हमारा ये निर्वाचन जाएगा।
सर, कुछ मतदान केंद्रों में सुबह सात बजे से मतदान की प्रक्रिया अपनाई जा रही है।
जी, हमारे यहाँ पर बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा के अंदर नौ मतदान केंद्र ऐसे हैं जहां सुबह सात बजे से तीन बजे तक का निर्वाचन होना है, जिसका हमने पर्याप्त प्रचार प्रसार पहले ही कर चुके हैं और बाकी शेष जो हमारे पाँच सौ चौंसठ मतदान केंद्र है वहां सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक का मतदान का समय है।
है बिंद्रा नवागढ़ और राजिम दोनों की परिस्थितियां अलग अलग है। राजिम लगभग जो है प्लेन एरिया है तो वहाँ पर अलग व्यवस्था की गई है और जो बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा है वो थोड़ा अफेक्टेड एरिया है, वहाँ पर अलग व्यवस्था की गई है। अब बिंद्रा नवागढ़ जो विधानसभा है वो जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पर हमारे द्वारा जो है सेंट, सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स के लगभग जो है चालीस कंपनियां आई हुई हैं, उनकी कंपनियों को तैनात किया गया है। किसी भी प्रकार की किसी भी रोड में अव्यवस्था न हो या मतदान केंद्र में कोई अव्यवस्था मत हो, इसका पर्याप्त ध्यान रखते हुए एक एक पॉइंट का जो है बारीकी से वहाँ पर जो है अध्ययन करके उसके आधार पर फोर्स तैनात किया गया है और निश्चित तौर पर जो है पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था है, किसी को किसी प्रकार की घबराने की जरूरत नहीं है, खुलकर जो है मतदान कर सकते हैं और जो है आ, किसी प्रकार का किसी जो है बाधा उत्पन्न नहीं होने देंगे। ये पुलिस की जो है पूरी तरह से जवाबदारी है। कुछ मतदान केंद्र हैं उनको अपन शुरू से सवेरे से सात बजे शुरू करके तीन बजे तक कर रहे हैं। यहाँ पर जो है पोलिंग पार्टियों को सवेरे से मतलब रात में तो सभी पोलिंग पार्टी पहुंच जाएंगे, वहां पर जो पैरामिलिट्री फोर्स है वहां पर पर्याप्त मात्रा पर उपलब्ध कराया गया है ताकि किसी प्रकार की कोई घटना इंसिडेंस ना हो सके और जो है सुरक्षापूर्ण जो है मतदान संपन्न कराया जा सके।